सबसे पहले हम मोपली लेंगे उसके बाद उसको हम तावे पे रोस्ट कर लेंगे जब रोस्ट हो जाएगा तो उसको ठंडा होने के लिए रख देंगे ठंडा हो जाएगा फिर उसके सारे चिलके हम उतार लेंगे और उसे एक ग्रैंडर में डाल देंगे फिर हम हरे मिर्ची और उसमें हम नमक एट कर देंगे उसके बाद हम उसमें थोड़ा सा पानी एट कर देंगे तो सको हम ग्राइंड कर देंगे घ्राइंड रणने के बाद आपकी ज़वन तयार है बहुत ही एज़ी है आप både ट्राए करें थैंक यू